दोस्तों आप कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं और आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा है, जैसे कि आप प्ले स्टोर पे कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो वो इंस्टॉल हो जाता है, वो अपने आप इंस्टॉल हो जाता है, ऑटो इंस्टॉल रहता है। जैसे ही वो डाउनलोड होता है फिर उसके बाद आपके फ़ोन में वो आ जाता है। तो दोस्तों अगर आप क्रोम से कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं और वो इंस्टॉल नहीं हो रहा, आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है, दोस्तों आज मैं वीडियो में डिटेल में बताऊँगा अगर आप क्रोम से कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं वो इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो उसको आप इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए अगर आपका कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रहा, आपने क्रोम से डाउनलोड किया। हाँ जी दोस्तों, अगर आप क्रोम ब्राउजर यूज़ करते हैं, क्रोम ब्राउजर से कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि आप गूगल प्ले स्टोर से भी कोई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते होंगे तो इंस्टॉल एक बार में क्लिक करते हैं और वो डाउनलोड होकर अपने आप इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। मगर क्रोम ब्राउजर में क्या होता है कि आपको पहले डाउनलोड करना है फिर उसके बाद इंस्टॉल करना है, ठीक है। दोस्तों मैं इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जो सेफ नहीं है आपके फ़ोन के लिए, ठीक है, तो उसको इंस्टॉल मत कीजिएगा क्योंकि उसमें आपकी प्राइवेसी जा सकती है, ठीक है। क्योंकि वो जैसा ही आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिएगा हो सकता है कि आपका फ़ोन दोस्तों हो सकता है कि आपकी प्राइवेसी दूसरे के पास भी जा सकती है, क्योंकि सारा कुछ आप अलाउ कीजिएगा, परमिशन अलाउ कीजिएगा, तो जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जो जेन्युइन नहीं है दोस्तों, क्रोम से अगर डाउनलोड कीजिएगा तो वो रजिस्टर्ड नहीं रहती है, तो वो आपके फ़ोन के लिए अनसेफ रहती है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आपको लगता है कि एप्लीकेशन सही है तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अगर मान लीजिए वो डाउनलोड कर रहे हैं और इंस्टॉल कर रहे हैं तो इंस्टॉल नहीं हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे क्रोम पे मैंने एक एप्लीकेशन इंस्टॉल किया तो वो इंस्टॉल नहीं हो रहा है। जैसे ही मैं डाउनलोड पर क्लिक करके वो एप्लीकेशन को मैं जैसे ही इंस्टॉल करता हूं अपने फोन, आता है कि app not installed, जो भी एप्लीकेशन है एप्लीकेशन का नाम लिखा के यहाँ पे लिखा था app not installed. तो दोस्तों अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, जो भी आप इंस्टॉल कर रहे हैं थोड़ा सा वेट हो रहा है, यहाँ पे लिखा लगा दोस्तों आपको लगता है कि ऐप इंस्टॉल हो रही है मगर यहाँ पे लिखा था app not installed. तो दोस्तों अगर ये प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है, क्रोम से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं वो इंस्टॉल नहीं हो रही है, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बिल्कुल सही वीडियो पे आए। अगर क्रोम से कोई एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है और app not install की प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है। तो आपको करना क्या दोस्तों, सारा स्टेप मैं वीडियो में बताऊंगा, सारे स्टेप को आपको फॉलो करना। बीच में अगर इस वीडियो को स्किप करके आप जाइएगा तो फिर उसके बाद कमेंट कीजिएगा कि वीडियो वर्क नहीं की। दोस्तों अगर आप वीडियो को बीच में छोड़ के जाइएगा तो वीडियो वर्क नहीं करेगी। तो आपको सारे स्टेप को फॉलो करना है। आपको सबसे पहला स्टेप क्या है मैं बता देता हूँ। सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपने फ़ोन में क्रोम ओपन कर लेना है। मैं सबसे पहले अपने फ़ोन में क्रोम ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ देखिएगा 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, सेटिंग पे चले जाना है। दोस्तों सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्वाइप करके नीचे आना है। स्वाइप करके नीचे आते रहिएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको डाउनलोड्स का, डाउनलोड्स का ऑप्शन दिखेगा। देखिए लास्ट सेकंड ऑप्शन दिख रहा है अबाउट क्रोम के ऊपर डाउनलोड्स का, डाउनलोड्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। डाउनलोड्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये ऑन रहेगा, बस ये दोनों को ऑफ कर देना है, ये दोनों को ऑफ कर देना है, ठीक है। ये फर्स्ट ट्रिक हो गया। अब 3 ट्रिक मैं बताऊंगा, तीनों चीज़ आपको करना है। फिर उसके बाद आप क्रोम से कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा तो app not install की प्रॉब्लम आपके फ़ोन से सॉल्व हो जाएगी और कोई भी एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल हो जाएगा आपके फ़ोन में, ठीक है। तो फर्स्ट हो गया। फिर सेकंड क्या करना है आपको, सेकंड आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करने के बाद देखिएगा यहाँ पे लोगो दिख रहा है, लोगो पे क्लिक कर देना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सारा कुछ मैं वीडियो में बताऊंगा, थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस रहता है प्ले स्टोर में, ठीक है। लोगो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा एक ऑप्शन दिख रहा है प्ले प्रोटेक्ट, प्ले प्रोटेक्ट पे क्लिक करना है। प्ले प्रोटेक्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे सेटिंग का लोगो पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे फिर से मैं दिखा देता हूँ, यहाँ सेटिंग का लोगो दिख रहा है, लोगो पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिएगा ये दोनों ऑन है, बस इस दोनों को ऑन ऑफ कर देना, टर्न ऑफ पे क्लिक कर देना, ये दोनों को टर्न ऑफ कर देना, ये हो गया। अब लास्ट सेटिंग है दोस्तों, लास्ट सेटिंग आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग में चले जाना है, फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। फिर यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन ढूंढ लेना। देख सकते हैं फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा ऐप्स, ठीक है। नहीं तो हो सकता है आपके फ़ोन में ऐप्स मैनेजमेंट का भी ऑप्शन दिखे, तो आपको दोस्तों ऐप्स नहीं तो ऐप्स मैनेजमेंट के ऑप्शन में चले जाना है। दोस्तों ऐप्स के ऑप्शन में मैं चला गया हूँ, यहाँ पे आपको ढूंढना है क्रोम। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ क्रोम ब्राउज़र कहाँ गया, ठीक है। तो क्रोम ब्राउज़र मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। क्रोम देखिएगा मुझे दोस्तों, क्रोम यहाँ पे देखिए मेरा सामने दिख रहा है। अगर क्रोम आपको ना मिले, मान लीजिए सर्च करने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, आपके फ़ोन में बहुत सारा एप्लीकेशन है, तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। हालांकि क्रोम मेरा सामने दिख रहा है तो क्रोम को डायरेक्ट मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। क्रोम को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आपको स्टोरेज का ऑप्शन दिखेगा। स्टोरेज के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। स्टोरेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर कैचे का ऑप्शन दिख रहा है, बस क्लियर कैचे पे एक बार क्लिक कर देना। ये वायरस रहता है, वायरस के कारण भी ये प्रॉब्लम होती है। और फोर्थ एंड लास्ट चीज़ बता देता हूँ, ये एक चीज़ देख लीजिएगा कि आपके फ़ोन में स्टोरेज फुल तो नहीं है। अगर स्टोरेज फुल होगी तो कोई एक एप्लीकेशन को आपको डिलीट कर देना, अनइंस्टॉल कर देना। जैसे ही अनइंस्टॉल कीजिएगा फिर उसके बाद जैसे ही क्रोम से कोई भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कीजिएगा तो वो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगी। तो दोस्तों ऐसे आप क्रोम से कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो ऐसे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल Techno Greedy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.